हेलो स्टूडेंट, वापस से आपके लिए लेके आया हूं Gujarati vyakran स्टैंडर्ड 10 इंग्लिश मीडियम यानी कि सेकंड लैंग्वेज में जो गुजराती आती है, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ पर काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो gujarati vyakran को hindi में सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं एक छोटी सी शायरी से, ताकि हमें समझ में आए कि gujarati vyakran की अगर कोई मौज है तो वो क्या है। तो यहाँ पर आपको दो लाइन की बहुत ही अच्छी शायरी दे रखी है। દિલ ભલે બંનેના ધબકતા હોય જુદા જુદા, દિલ ભલે બંનેના ધબકતા હોય જુદા જુદા, પણ ધબકારા બંનેને સંભળાય તેનું નામ છે પ્રેમ. ઓકે, તો આવી શાયરી કેમ? તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે દિલ ભલે બંને, अब यहां पर जो दिया गया है ना ना, वो यहां पर अगर ना हो, यहां पर दिया है ने, अगर वो यहां पर ना हो तो हम इस शायरी को समझ नहीं पाते, है ना। और एक एग्जांपल लेते हैं एंड और अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं, जिसमें अब दो नहीं है, अब आपके लिए है चार। દિલથી જીવતા રહીશું આપણે, દિલથી જીવતા રહીશું આપણે એકબીજાના સાથમાં, તું મારી યાદમાં અને હું તારા ધબકારામાં. તો અહીંયા પણ આપણે ચાર અલગ અલગ પ્રકારની બ્લેન્ક જોઈએ કે દિલથી, એકબીજાના, યાદમાં અને ધબકારામાં. अब ये जो सारे वर्ड है ना, वही आपको समझाते हैं आपका pratayey, आपके anug namyogi, यानी आज का हमारा gujarati vyakran. तो चलो एक लास्ट Gujarati vyakran ની મોજે મોજ જોઈએ. હું તારા જીવનો ભાર નહીં, હું તારા જીવનો ભાર નહીં, પરંતુ હું મુખ પર હાસ્ય બનવા માગું છું. અહીંયા નો અને નું, આ બંને જીવનનો અને પરનું આજ છે આજનું આપણું વ્યાકરણ, જેનું નામ છે anug અને namyogi. चलो फटाफट पेन, नोटबुक, पेन, पेंसिल उठा लेना है एंड साथ साथ में समझते जाना है कि pratayey आखिर चीज क्या है, anug क्या है, namyogi क्या है। तो सबसे पहले हम anug भैया के बारे में समझ लेते हैं। એ ને મા થી, આ મુખ્ય અનુગો છે। ओके, और इसके अंदर से बहुत सारे अलग अलग टाइप के होते हैं। जैसे जो ने है ना, उसके अंदर से ना, नो, नी, नू, ना, ये सारे के सारे anug में ही काउंट होते हैं। इसमें से सिर्फ ए ही आएगा, इसमें से सिर्फ मा ही आएगा और इसमें से सिर्फ थी ही आएगा। तो ये जो चारों के चारों है वो, और इसके अलावा ये है, इन सबको कहते हैं anug. अब ये क्या काम करते हैं, तो कोई भी वर्ड होते हैं ना, उसके पीछे लग जाते हैं, है ना। जैसे ट्रेन के पीछे अगर एक दूसरा अगर वर्ड है यानी डिब्बा है, तो उस दोनों को कनेक्ट करने का काम ये वर्ड कराते हैं, ताकि वो सेंटेंस को सही मीनिंग्स दे सके। इसके अलावा एक दूसरा भाई साहब है जिसका नाम है namyogi जी, और namyogi जी तो बहुत सारे हैं, अंदर बाहर आगड़ पाछड़ ऊपर नीचे वड़े थकी द्वारा। देखो यहाँ पर अलग अलग कलर्स दिए हैं और वो जो कलर है ना उसका मतलब काफी सारे सिमिलर है, जैसे कि वगर मात्र केवल, इसका मतलब सिमिलर है, है ना। जैसे यहाँ पर वड़े थकी द्वारा मार्फते, इसका मतलब सिमिलर है। तो आपको याद क्या करना है, तो namyogi की ये छह वर्ड लर्न कर दो, अंदर बाहर आगड़ पाछड़ ऊपर नीचे वड़े।
तो ये आपके हो जाते हैं namyogi. ने, नो, नी, नु, ना, ये anug और ये है namyogi. अब ये जो दोनों है ना, वो सेंटेंस को कंप्लीट करवाने में हेल्प करते हैं। पर क्या करते हैं, कभी-कभी एक दूसरे को रिप्लेसमेंट भी करते हैं। ये हमारे जय भैया है, ये वीरू भैया है। तो जैसे ये है क्या, तो थी है, तो थी को आप रिप्लेस कर सकते हो किसके द्वारा, तो के द्वारा, वड़े, मार्फते, थकी। अगर आप इसकी जगह ये लिख दो, इसकी जगह ये लिख दो, तो सेंटेंस में कोई चेंजेस होगा नहीं। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। माँ का मतलब होता है अंदर, अंदर का मतलब होता है माँ, है ना। माँ थी, अगर माँ अलग से लिया गया और थी अलग से लिया गया तो काउंट किसमें होगा, anug में। पर अगर दोनों साथ में आएगा तो किसमें होगा, namyogi में। ये याद रखना है। और उसके बदले आता है ए, इसका मतलब होता है पर या ऊपर, ठीक है। तो ये जो चारों के चारों है उसको याद रखना है, एक दूसरे को रिप्लेस करते हैं, ये चारों को चारों को याद करते हैं, ये anug है। तो चलो एग्जाम्पल आपके सामने क्या है, तो आपको ये चारों गर्लफ्रेंड को याद रखना है जो कि anug है और हमारे बॉयफ्रेंड है इधर। तो ये है चारों के चारों जो एक दूसरे को रिप्लेस करते हैं। इसको खास नोट डाउन करिए और आगे की जो एक्सरसाइज होने वाली है उसके अंदर आपके कुछ मार्क्स मैं काउंट करवाऊंगा, तो उस मार्क्स को भी आप देखते जाएगा, एक्सरसाइज करते जाएगा तो ही होगा। Gujarati vyakran आसान तो है पर थोड़ा सा टफ है, उसको कैसे आसान बनाए चलो देखते हैं। Pratayey का वाक्य यहाँ पर रखा है और उसको मैं पढ़ के आपको बताता हूं। અમેરિકા ડેક જઈશું, क्या मतलब होता है भाई, नहीं समझ में आया। મારા પુસ્તકો ઓળખ મળે છે, नहीं समझ में आया। રામજી ખેતર ખેડ્યું, મારે પૈસા શું કામ, પાંચેક દહાડા એમનું ઘર ઠરીઠામ થઈ ગયું। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। क्यों समझ में नहीं आ रहा है? क्योंकि इसके अंदर Pratayey भाई साहब नहीं है, anug namyogi नहीं है, और जब तक वो नहीं होंगे तब तक हमारी जो ट्रेन है वो कंप्लीट कैसे होगी। तो ये जो ट्रेन है उसके बीच में जो कंजक्शंस है that is Pratyay, तो ही आपका है सेंटेंस नाम की ये जो ट्रेन है वो कंप्लीट होगी। आप इसको समझ पाओगे कैसे, जैसे कि ये दोनों ट्रेन में अगर एक वर्ड दूसरे वर्ड को मिलता है तो ये ट्रेन कंप्लीट होती है। कभी-कभी वर्ड को बाजू में लाना पड़ता है तो कभी-कभी हमें वर्ड के बाजू में जाना पड़ता है। खास इसको याद रखना है, ठीक है। तो यहां पर जो हमारे Pratayey थे उसका क्या आंसर बना, तो અમેરિકા ડેક માં જઈશું, तो मां हमारा Pratayey है। મારા પુસ્તક ને ઓળખ મળે છે, રામજી એ ખેતર ખેડ્યું, મારે પૈસાનું શું કામ, પાંચેક દહાડામાં એમનું ઘર ઠરીઠામ થઈ ગયું, માલણની ઝૂંપડી અને વાડીના કોટ વચ્ચે.
ખાલી જગ્યા હતી। तो ये हमारे कंजक्शन जब तक आते हैं तब तक हम समझ नहीं पाते हैं। सो बेटर है हमें प्रत्यय का इस्तेमाल करना समझ में आ गया होगा। तो इसके कितने मार्क्स मिले पता नहीं, चलो ये आपका प्रैक्टिस था तो प्रैक्टिस के हिसाब से अभी हम मार्क्स नहीं काउंट करते, ठीक है। पर नोटबुक पेन आपने वापस से हाथ में ले ली ना, तो चलो थोड़ी प्रैक्टिस करनी जरूरी है। भले आप सिर्फ वर्ड लिखो, नंबर डालो, माँ ने ए थी लिखोगे तो भी चलेगा, पर प्रैक्टिस से ही आपको परफेक्शन मिलेगी, वो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो। तो नोटबुक पेन अभी भी नहीं ली है तो आलस को दूर करो और हमारा पेपर साथ साथ में समझते जाओ और करते जाओ, आपको सही में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर होंगे एंड कॉन्फिडेंस आएगा वो एक्स्ट्रा, ठीक है। तो નીચેના વાક્ય इस तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, નીચેના વાક્યોમાં યોગ્ય પ્રત્યય મૂકી વાક્ય ફરીથી લખો, ऐसा प्रश्न आएगा। तो आपको इसके अंदर कंजक्शंस डालने हैं, यानी कि anug namyogi को यूज करना है, यानी कि प्रत्यय डालना है। મને મારા વિચારો જણાવવા વ્યાકરણ જરૂર નથી જણાય। દીવા અંજવાળે પ્રભાશંકર આંખ ઠેરી સોય દોરો પરવા પ્રયત્ન કર્યો। વેનિસ એક સ્થળ બીજે સ્થળે જવા જળમાર્ગ છે। હોટલ માલિક પાસપોર્ટ લઈ ટેબલ ખાનામાં મૂકી દીધો। વીસ વર્ષ કાયા જુવાન વળાવ્યા આવેલો જોઈ દલભાઈ અને વજયસંગ મૂછ હસ્યા। अब कुछ समझ में नहीं आ रहा, पर हाँ बच्चों ये याद रखिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की गुजराती के सारे के सारे सेंटेंस है, आप देखिएगा, ऑब्जर्व करिएगा और ऐसे ही आपको बोर्ड में पूछे जाएंगे, सौ टका की गारंटी है। तो चलो इसके मार्क्स छह हैं और अगर आपको इसके अंदर कोई कंजक्शन सेट करना आता है तो उसको थोड़ा पोस्ट स्टॉप करिए एंड सारे आंसर वन टू सिक्स नंबर डालकर लिख दीजिए कि आपको कितना आता है। नहीं आता है कोई प्रॉब्लम नहीं, एक आध दो गलतियां ही इंसान को आगे ले जाता है। तो शुरुआत करते हैं, इसका आंसर चेक करते हैं, ठीक है। चलो तो शुरुआत करते हैं आंसर चेक करके। तो यहां पर है उसके आंसर। सबसे पहले में मिला है જણાવવામાં અને વ્યાકરણની। सेकंड में है दीवाने, ने के अंदर ए है, है ना, और थेरवी ने सोय मा परोवानो, इसके अंदर चार है, है ना, चार हमने प्रत्यय यूज किए। વેનિસમાં સ્થળેથી અને સ્થળ પ્લસ એ यानी સ્થળે इस तरह से यूज हुआ है, ठीक है, अब याद रखिएगा। હોટલના માલિક પ્લસ એ માલિકે ટેબલના ખાનામાં વીસ વર્ષના જુવાને और મૂછમાં, इसमें तीन है। જોગેશ્વરી કોલોનીની આસપાસ હોવાથી સાપનો અને ચોરનો। तो ये छह में से आपको कितने मार्क्स आए हैं वो जरा आपको मुझे बताने पड़ेंगे, पर मैं छह नहीं आपके से पांच काउंट करूंगा क्योंकि फर्स्ट अटेम्प्ट है। तो चलो अगर छह में से अगर हम माइनस भी करें, अगर पांच भी आते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स मेरी ओर से है, ठीक है। पर इसमें क्या चीजें याद रखते हैं वो खास आपको याद रखनी है कि प्रत्येक को सेट करते वक्त उसके मीनिंग्स जो है वो समझ में आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रत्यय दिए है उसको भी मैं एक बार पढ़ के बताता हूं ताकि आपको इजीली पता चले। ક્રીટો વહેલી સવાર જેલ દાખલ થયો, कुछ भी समझ में नहीं आता है, कोई कंजक्शन नहीं, नहीं है। તે કાળે એથેન્સ ઝેર આપી મોત સજા કરવા આવતી। રોજ સવાર પહોર એ બહાર નીકળી પડતો। અહીંયા ए जो है ना वो ए का मतलब है ते, है ना, ते के हिसाब से ए लिया गया है, तो आप यहां पर ए काउंट नहीं करोगे, याद रखिएगा। આવા મોટા કુળ સ્ત્રીઓ આવું કામ શી રીતે અપાય? મારો ધંધો ધીરના નથી જડવા જમાડવા છે. એ વિશી માલિક સૌરાષ્ટ્ર તરફ ગુજરાતી હતો. આખી જિંદગી બે ખાટલા વેત ના કર્યો તમે. यहाँ पर ना का मतलब होता है नेगेटिव, नो। जब नो या नेगेटिव आता है तो उसका भी यूज नहीं होता है। ए या ते का जरा इस्तेमाल होता है तो भी यूज नहीं होता है। ये आपको खास याद रखना है। चलो आंसर देखें इसके क्या आंसर्स आते हैं। आपने सोच लिया, सात नंबर्स दे दिए। अगर भले आपने ए में थी ए लिखा है तो भी चलेगा, पर टैली करोगे तो आपको परफेक्शन और बढ़िया आएगा। तो चेक करते हैं, देखो क्या आया, सवारी, यहाँ पर ए दिया हुआ है, जेल माँ, यहाँ पर माँ दिया गया है। देखो और अच्छी तरह समझ में आया ना, ओके। यहाँ पर देखो काले, इसके काला प्लस ए, जब उसमें से ए निकालो ना तो उसका मीनिंग बचना चाहिए, यानी रहना चाहिए। अब निकाल दो, जैसे उस हिसाब से तो आप बच सकते हो सर छह के अंदर भी ए है, तो उसमें से छह अगर मैं निकाल देता हूं ए तो इसका आंसर बनेगा छह, यानी सिक्स हो जाएगा। और छह का मतलब होता है इज, सिक्स और इज का दोनों का मीनिंग चेंज हो जाता है। सो इसके अंदर का ए नहीं चलेगा। समझ में आया कि जब आप ए निकाल दो ना तो इसके पीछे वाला जो वर्ड होता है ना उसका मीनिंग एज इट इज रहना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए। काल का मतलब होता है समय, काળ ए एथेंस मा आपी मा आपी नहीं आएगा यहाँ पर, અને મોતની, ठीक है। यहाँ पर सवारना पहोरमा, स्त्रीनी और स्त्रीઓને કુળની, आगे ધીરનારનો જમાડવાનું, વિશીનો તરફનું, जिंदगी माँ અને ખાટલાનું। बहुत इजी था, है ना। और इसके कितने मार्क्स आए हैं फटाफट से काउंट करके इसके अंदर ऐड करते जाना है। यहां तक आपके मार्क्स बन गए हैं बारह। भले दो तीन कम आए कोई प्रॉब्लम नहीं, एंड में सरप्राइज जरूर मिलेगा। देखो नया क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी हो सकता है। कैसे आएगा कि તમારા વાક્યમાં ઓછામાં ઓછા બે प्रत्यय का यूज करना है, है ना। दो प्रत्यय भी हो सकता है, उसमें anug भी हो सकता है, namyogi भी हो सकता है, और दोनों को अलग अलग यूज करना है। कभी कभी दोनों जगह पर anug तो दोनों जगह पर प्रत्यय आ सकता है। तो ये आपके लिए ब्लैंक्स है और ये ब्लैंक्स बहुत ही इजी है। आप ध्यान से इसको पढ़ो, स्टॉप करो एंड इसके जो मार्क्स है वो फटाफट से कितने आते हैं मुझे कमेंट्स में करना है, बताना है, तो लिखना भी बहुत जरूरी है। वन टू टेन नंबर्स देना है और इतने ब्लैंक्स है वहां पर कौन कौन से वर्ड आ सकते हैं, बस उतना ही लिखना है और ज्यादा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। चलो मार्क्स चेक करें, स्टॉप कर दो एंड फिर मार्क्स चेक करते ये रहे आपके मार्क्स। जैसे पहले में है માલણની વાડીના, यहाँ पर બનાવવામાં વ્યાકરણની, દીવાને અંજવાળે પ્રભાશંકરે ઠેરવીને સોયમાં પરોવવાના। इतने सारे, हाँ एक सेंटेंस के अंदर जो anug है ना वो एक दो नहीं पांच छह भी हो सकते हैं। पर हाँ एक बात याद रखिएगा, namyogi सिर्फ एक ही आता है, कभी कभी मैक्सिमम दो आ सकते हैं। ठीक है, देखो વેનિસમાં સ્થળેથી, સ્થળે यानी स्थળ प्लस ए है, मालिक प्लस ए है, ટેબલના ખાનામાં, વર્ષના જુવાનને વળાવિયા પ્લસ એ વળાવીએ, મૂછમાં, જોગેશ્વરીની કોલેનની હોવાથી સાપનું। तो ये आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब चाहिए इसके मार्क्स कितने हो गए अभी तक के, तो कि 22 रिपीटेड है, तो आपको इसके अंदर मार्क्स और भी बेहतरीन बन सकते हैं। ठीक है, चलो 22 मार्क्स तक के कितने आए वो काउंट लास्ट में करेंगे, अभी नहीं करना है। ठीक है, नाउ अब सिर्फ आपको यूज करना है namyogi. ऐसा भी एक अलग से क्वेश्चन आएगा कि सिर्फ namyogi बताओ, तो आपके पास लिस्ट तो है ही namyogi का, है ना, अंदर बाहर आगड़ पाछड़ ऊपर नीचे वड़े द्वारा थकी मार्फत बहुत सारे हैं, है ना। तो उसको आपको लर्निंग करना बहुत जरूरी है और लर्निंग करके यूज करना उससे भी ज्यादा जरूरी है, है ना। तो यहां पर जरा चेक करो कि इस ब्लैंक के अंदर कौन सा namyogi आएगा तो आपका यह सेंटेंस कंप्लीट बनेगा, है ना। तो स्टॉप करके इसको शांति से समझे एंड देखें। तो यहां पर मैं देता हूं उसका आंसर। पहले का आंसर क्या है, क्योंकि फिल इन द ब्लैंक्स है तो अच्छी तरह से आप इस ब्लैंक के अंदर सिर्फ namyogi सेट करके मीनिंग सही रहना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए मीनिंग के अंदर। ठीक है, तो चलो आंसर्स देखते हैं। ફક્ત બારીના કાચ પર તેની ચાંચનો અવાજ ઉમટવા લાગ્યો. મહેનતની કમાઈ દ્વારા, देखो सेट हो रहा है ये सारी चीजें, દવાને લીધે બાએ કબાટમાંથી, देखो मां अलग से आता, थी अलग से आता, तो anug होता માથી साथ में आया है, सो ये namyogi है। ठीक है, પ્લેટફોર્મ પર ગોઠવ્યા, ઊંચા ટેકરા પર આવેલું છે, કામ ખાતર, કામ ના લીધે, यहाँ पर ખાતર मतलब फर्टिलाइजर नहीं है, આળસ ના કારણે, પર્યંત ત્યાં સુધી, પર્યંત સત્યનો આશરો લીધો અને ઘરમાંથી। देखते हैं अब आपका स्कोरबोर्ड क्या बन रहा है और यहां तक आपके मार्क्स बन जाते हैं 32 मार्क्स। ठीक है, कितने स्कोर हुए हैं लास्ट में चेक करना है, तब तक नहीं करना है। वापस से आ गया, थोड़ा सा आपको अपने ऑन वर्ड में ट्राई करना है और इस बार भी आपको देखो नाम भी मैंने क्या बताया आपको, एक ही हो सकता है, कभी कभार आपको दो मिल सकते हैं, तो namyogi का सही इस्तेमाल करो और इस 10 में से आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं जरा चेक करो। और मुझे पूरा यकीन है कि ये आपने एक बार वीडियो कर लिया ना, फिर आपको बोर्ड के अंदर anug namyogi और pratayey के लिए कोई भी प्रकार की टेंशन नहीं होगी। फुल ऑन कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ मुझे सारे आंसर्स आते हैं और मुझे सारे इसके anug namyogi समझ में भी आ जाते हैं। કારણે पहले का है, તરફથી, આગળ, પાસેથી, ઉપર, મારફત, તે यहाँ पर ए है, માટે, નીચે, સમીપે, કાજે।
नाउ नेक्स्ट क्या है, अब थोड़ा और कंफ्यूजन है। देखो 42 मार्क्स यहां तक के हो चुके हैं, ठीक है। और अब कंफ्यूजन क्या है, तो क्या प्रत्यय के अंदर anug भी आएगा और namyogi भी आएगा। इसको प्रत्यय के हिसाब से भी आपको प्रश्न पूछेंगे इस तरह से, है ना, सारी प्रैक्टिस होगी, प्रत्यय का, anug का, namyogi का, सबका अलग अलग क्वेश्चन ब्लैंक के हिसाब से आएंगे तो कैसे होगा, ये सारी प्रैक्टिस इसमें हो सकती है। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस दिए, मतलब दो ब्लैंक्स है और दोनों ब्लैंक्स के अंदर आपको एक प्रत्यय लगाना है, एक namyogi लगाना है, पर मीनिंग्स आने चाहिए इस सेंटेंस के तो ही हो सकता है। और ये सारे जो है ना वो आपके सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट बुक में से, ट्वेल्थ के टेक्स्ट बुक से लिया गया है, सो आपको कोई प्रकार का टेंशन नहीं होना चाहिए। आंसर चेक कर लेते हैं। गोविंद नी सामे, नी हमारा anug है, सामे namyogi है। ए पर, ने, પછી, नु, પાછળ, ना, बाहर, ने, माटे, नु, तरफनु, ने, माटे, नी, नीचे, नी, समीपे। हाँ, कभी कभी ऐसा हो सकता है आप दूसरा वर्ड भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर मीनिंग्स आना चाहिए। जैसे गोવિંદની પાસે સૌ ઉભા હતા, ગોવિંદની સામે સૌ ઉભા હતા, आप ये कर सकते हो। मीनिंग्स आना चाहिए, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, इसलिए आप वहां पर आप अपने मार्क्स मत काटिएगा, उसको ऐड करते रहिएगा, ठीक है। तो यहां तक मार्क्स बन जाते हैं 52 मार्क्स। अब क्या है, तो अब है प्रत्यय namyogi का, ये आपका है लास्ट, और यहां तक आपके मार्क्स का जो स्कोर बोर्ड बनने वाला है ना वो होगा कम से कम 40 से 45 के ऊपर। तो आपको सबसे अच्छा प्रैक्टिस हो चुका है। अगर आपको 40 से डाउन आ रहा है, 40 से डाउन आ रहा है, तो वापस से इस वीडियो को देखो, वापस से समझो एंड वापस से इसकी और अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो और देखते हैं इस पांच के अंदर आपके आंसर्स क्या क्या आते हैं एंड किस तरह से आते हैं, ठीक है। तो पहले के अंदर है ना पर, नी साथे, थर्ड के अंदर है ने समीपे, चौथे में है मां और द्वारा, और पांचवें में लास्ट में है ए और पर। इस तरह से आपको कोशिश करने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। यहाँ पर फिनिश तो हुआ है, पर हमारा नेक्स्ट ग्रामर का टॉपिक हम और आपको देंगे। आप इसको जरूर लाइक करिएगा क्योंकि मुझे भी आपके सारे आंसर बहुत ही अच्छे लगे। एंड यहां तक का हमारा स्कोर बोर्ड बनता है 57 का। इसलिए मैंने बोला कि 40 से अप आ रहा है, मतलब आपका परफेक्शन है। और अच्छी तरह से प्रैक्टिस करोगे बोर्ड एग्जाम तक, आपकी first term second term exam के अंदर, तो भी आपको इसका बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है। अब तब तक मुझे आज्ञा दीजिए, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ग्रामर का वही टॉपिक लेके आएंगे जो बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। तब तक मुझे आज्ञा दीजिए। आपका दोस्त, आपका मित्र, आपका गुरु Mahendra Joshi. Thank you very much.